नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। कोरोना संकट के मद्देनज़र आरबीआई ने बैंकों को तीन महीने EMI में राहत देने की सलाह दी है। इसके बाद तमाम EMI भरने वाले लोग ये जानना चाहते हैं कि आखिरकार अब आगे क्या होगा, क्या उनको इसका फ़ायदा मिलेगा, नहीं मिलेगा, बैंक वसूलेंगे, नहीं वसूलेंगे, या उन्हें समय पे अपनी EMI देनी चाहिए या इंतज़ार करना चाहिए। दरअसल आरबीआई ने ये बैंकों को सलाह दी है, मानना है नहीं मानना है, मानना है तो किन शर्तों के साथ मानना है, ये बैंकों को डिसाइड करना है। तो पहली सलाह आपको ये है कि यदि आप तीन महीने के दौरान EMI भरने में सक्षम हैं तो आप अपना EMI टाइम से ज़रूर चुकाएं। दूसरी बात कि यदि आपके पास पैसा नहीं है और EMI नहीं भरना चाहते हैं, आरबीआई ने जो ये राहत दी है उसका फ़ायदा लेना चाहते हैं, तो तो भी ये डिसाइड करना है उस बैंक को ही कि वो इस राहत दे रहा है कि नहीं दे रहा है, पहली बात। दूसरी बात कि किस किस तरीके के लोन पे ये राहत मिलने वाली है, तो उसमें home loan, personal loan, education loan, car loan ये शामिल है, रिटेल कंज्यूमर लोन भी शामिल है, निजी क्षेत्र के बैंकों, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों, सहकारी बैंकों, हाउसिंग फाइनेंस कंपनी जो टर्म लोन देती हैं उस सब पे राहत मिलेगी, लेकिन बिजनेस लोन को लेकर के स्थिति स्पष्ट नहीं है। फिर ऐसे में ये भी सवाल उठता है कि मान लीजिए कि आपने ये तीन महीने तक लोन नहीं दिया, फिर नहीं दिया इसका मतलब ये नहीं कि बैंक आपसे ये पैसा नहीं लेंगे। तीन महीने बाद तीन तरीके हैं जो बैंक आपसे वसूल सकता है, मतलब ये विकल्प देगा आपको। पहला विकल्प ये दे सकता है कि मान लीजिए कि आपका पंद्रह साल का लोन है, एक सौ अस्सी महीने का लोन है, तो उधर वो टेन्योर बढ़ा दे। दूसरा विकल्प ये है कि वो जो आपका EMI है उसका अमाउंट बढ़ा दे, क्योंकि तीन महीने का जो बकाया हो गया वो देने के लिए कोई ना कोई तो तरीका वो निकालेगा, या फिर वो वन टाइम सेटलमेंट करने के लिए कह सकता है। फिर आपके जहन में ये सवाल उभर रहा होगा कि इन तीन महीनों में यदि आप EMI नहीं देते हैं तो आपके क्रेडिट स्कोर पे फ़र्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। आपके क्रेडिट स्कोर पे बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आरबीआई ने एकदम क्लियर कर दिया है कि जो भी ये राहत दी जा रही है वो बैंकों की तरफ से दी, दी जा रही है, लिहाजा आप डिफ़ॉल्टर नहीं माने जाएंगे। तो ये कुछ जो आप सोच रहे थे उन उसके सवालों के जवाब हैं, और आप इसमें परेशान होने की बात नहीं है। आपको अल्टीमेटली कंटेक्ट जो करना है वो अपने बैंक से ही करना है कि उसने इस पे क्या डिसीजन लिया, क्योंकि बैंक की भी अपनी दिक्कत होती है। तीन महीने के लिए EMI पर राहत देता है तो उसे अपनी भी तिजोरी देखनी है कि तीन महीने तक उसका पैसा नहीं आएगा, कितना उसका पैसा फंसेगा, आगे की उसकी क्या प्लानिंग है। तो अलग-अलग बैंकों को इस पे डिसाइड करना है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।